नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। मैं तेजा त्रिपाठी आज आपको सिखाने जा रही हूँ उसी Makeup kit से जो मैंने पैक की थी और मैं ट्रैवल में जा रही थी, उसी Makeup kit को आपको किस तरह से यूज़ करना है तो उसका पार्ट टू में लेके आ गई हूँ। वही प्रोडक्ट मैं यूज़ करके दिखाने वाली हूँ। सिर्फ पाँच छः प्रोडक्ट यूज करके मैंने बहुत ही प्यारा सा लुक क्रिएट किया हुआ है। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, पसंद आता है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पर क्या किया है मैंने, स्किन को क्लीन कर लिया है फेशियल वाइप से, क्योंकि दिन भर का मेरे फेस पर सनस्क्रीन वगैरह जो भी लगा था वो मैंने उससे निकाल दिया। अब यहाँ पे मैं लगा रही हूँ मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र से स्किन हाइड्रेट रहती है, सॉफ्ट रहती है और विंटर में जो है ना स्किन में रूखापन नहीं आता है और आप जो भी आगे प्रोडक्ट लगाते हैं वो बड़े ही स्मूथ तरीके से चलता है। स्किन आपकी बड़ी देर तक हाइड्रेट रहती है। तो मॉइस्चराइज़र का एप्लीकेशन ज़रूर करना है। अगर आप दिन में इस मेकअप को कर रहे हैं तो आप इसके ऊपर सनस्क्रीन भी लगा लीजिएगा।
और लिप को ज़रूर ध्यान में रखिएगा क्योंकि सर्दियों में और बहुत ज़्यादा फट जाते हैं, तो एक अच्छा सा लिप बाम आप ज़रूर रखेंगे और उसको लगाएंगे मेकअप करने से पहले, तभी आप बहुत ही अच्छे से लिपस्टिक जो यूज करेंगे वो उसका रिजल्ट आपको मिलेगा, लिप फटेंगे नहीं आपके बिल्कुल भी। अब यहाँ पे मैंने क्या किया है, स्किन को अनइवन करने के लिए लिया हुआ है कंसीलर। वही स्विस ब्यूटी का कंसीलर है जो मैंने पैक किया था और उससे मैंने स्किन को इवन कर दिया। जहाँ भी मुझे डार्क स्किन थी उस पर लगा के उसको अच्छे से हाथ की हेल्प से ही ब्लेंड कर दिया, क्योंकि आपने दे-, देखा अगर लास्ट वाला वीडियो तो मैंने ब्यूटी ब्लेंडर नहीं पैक किया है, क्योंकि मैं हाथ का ही यूज करने वाली हूँ, क्योंकि सर्दियों में हाथ की गर्माहट से प्रोडक्ट बड़े अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। खुद के फेस पे जब भी आप काम करें तो कोशिश करें कि इन उंगलियों का ही यूज करके काम करें, जिससे कि प्रोडक्ट बहुत ही अच्छे से ब्लेंड होता है, स्मूथ रहता है और बराबर से फैल जाता है, तो सहूलियत रहती है और दूसरा हाइजीन मेंटेन रहती है। तो किस बात का डर है गाइस, उंगलियों का, का यूज कीजिएगा और आप देखेंगे आपको एक फ्लॉलेस बेस बहुत ही अच्छे से मिल जाएगा। अब इसके ऊपर मैं यूज करने वाली हूँ वही पॉन्ड्स की बीबी क्रीम, छोटू पैक जो मैंने रखा हुआ था, बिल्कुल अच्छे से ये भी ब्लेंड करने वाली हूँ मैं हाथों से। और हाथों से ब्लेंड करने के बाद में मैं इसको ऐसे ही छोड़ दूँगी, क्योंकि सर्दियाँ हैं, ना ही मैं कॉम्पैक्ट का यूज कर रही हूँ, क्योंकि थोड़ा सा ग्लो फेस पे देखे उसके लिए मैंने इसको ऐसे ही छोड़ा हुआ है। और मेकअप सर्दियों में बहुत ही अच्छे से सेट रहता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, अगर बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑयली स्किन है आपकी, तो आप एक बार सेटिंग स्प्रे भी छोटा एक रख सकते हैं, बट यहाँ पे मैंने स्किप, स्किप किया हुआ है एकदम से। लुक बहुत ही प्यारा मुझे मिला था। इसको भी उंगलियों की हेल्प से पूरे चेहरे और गले पे मैंने इसको फैला दिया है। Then इसके बाद में मैं अब लगा दूंगी यहाँ पे टिंट। ये बहुत ज़रूरी पार्ट है, ये स्किप नहीं करना है। सर्दियों में आप घूमने जा रहे हैं, कोई शादी फंक्शन अटेंड कर रहे हैं, पार्टी में जा रहे हैं, कैसे भी आप हैं और आपने ये किट पैक की हुई है तो आपके किट में ये सबसे पहले होना चाहिए। सर्दियों में कि इसको लगाते ही चेहरे की रंगत ही बदल जाती है। तो ये लव अर्थ का टिंट जो मैंने रखा था उसको पूरे अच्छे से गालों पे फैला दिया है और लगाने के बाद में मैं इसको आंखों पे भी लगाऊंगी और सेम प्रोडक्ट मैं लिप के ऊपर भी लगा दूंगी। इतना करते ही गाइस, इतना भी पर्याप्त होता है। और आईब्रो फिल करके आप कहीं पे भी आप जा सकते हैं, इवन घूमने जा रहे हैं, आप मार्केट जा रहे हैं कहीं, क्योंकि विंटर वेकेशन चल रहे हैं, बहुत लोग घूमने जा रहे हैं, तो आप इसको बहुत अच्छे से इंजॉय कर सकते हैं। सेम प्रोडक्ट आंखों पे भी लगाना है और इसको फिंगर टिप की हेल्प से ही मैं ब्लेंड कराने वाली हूँ। पाउडर ब्लश मैं नहीं लगाऊंगी आज, सिर्फ क्रीम ही यूज किया हुआ है मैंने, जो रिजल्ट बहुत ही प्यारा सा मिलता है। और डरना नहीं है, बिंदास होके लगाइएगा। आप नहीं भी लगाते ना तो एक बार मेरे कहने से आप इस तरह से मेकअप करके देखिएगा, बहुत ही प्यारा सा मेकअप लगता है, लुक बहुत ही प्यारा लगता है। और आप अपने आप को चेंज देखते हैं, उस खुद को अच्छा लगता है तो सामने वाला भी आपकी तारीफ़ करता है। तो ये थोड़े से जो है मैं आपको टिप दे रही हूँ, उन पे फोकस कीजिएगा, अपने आप को इम्प्रूव कीजिएगा। जब आप मेकअप, ये मेकअप के साथ में आप कहीं जा रहे हैं, अपने आप को टाइम दे रहे हैं, अपने आप को जब कोई भी औरत टाइम देती है तो बहुत ही प्यारा सा लगता है। और ये लिप पे भी लगा दिया मैंने, जैसे ब्लेंड करा दिया। इस लुक के साथ भी आप निकल सकते हैं। आंखों में हल्का सा काजल लगा लीजिए कि मैंने सिर्फ आंखों और आईब्रो पे ही काम किया है बस, और मैंने कोई भी काम नहीं किया था। और आप लुक देखेंगे अभी कितना प्यारा सा मिला था। आईब्रो को फिल कर लिया है मैंने, आज ब्लैक आईब्रो पेंसिल ही ली हुई है, क्योंकि जो भी आपकी आपने जो पैक की हुई है वो आपके पास से निकालिएगा और उसी से आप आईब्रो फिल कर लीजिएगा। और आईब्रो फिल करने के लिए बहुत ही हल्का हाथ यूज करना है आपको, स्ट्रोक ज़रूर देना है, क्योंकि आईब्रो आजकल बहुत ही ज़रूरी हो गई है, ट्रेंड में है। आईब्रो फिल करते ही आपके फेस का लुक चेंज हो जाता है। आईब्रो ब्लश ये आप स्किप नहीं कर सकते हैं, ये आप अगर लगा लेते हैं, आप चाहे भले ही आपने सनस्क्रीन लगाया है, सनस्क्रीन के साथ भी अगर आपने आईब्रो फिल करके ब्लश लगा लिया है और लिप बाम लगा लिया है लिप पे, आप कहीं पे भी जा सकते हैं गाइस, मार्केट वगैरह घूमने आसानी से जा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, इतना लुक पर्याप्त है। आईब्रो फिल करने के बाद में मैंने यहाँ पे काजल लिया हुआ है। काजल मैंने वही मामाअर्थ का जो लिया था उसी से मैंने बहुत ही अच्छे से लगा दिया, क्योंकि ये लॉन्ग लास्टिंग है और बिल्कुल फैलता भी नहीं है। जैसे हम लग, मैं लगा के छोड़ती हूँ वैसे ही ये लॉन्ग टाइम तक लगा रहता है, तो मुझे ये बहुत ही पसंद है काजल। और वैसे मैं फेसेस कनाडा का भी यूज करती हूँ, लैक्मे भी यूज करती हूँ, बहुत सारे यूज करती हूँ, बट आज मैंने जो पैक किया था अपनी किट में वो यही वाला पैक किया था। अब मैं यहाँ पे लाइनर लगा रही हूँ। लाइनर में मैंने आज थोड़ा सा <laughs> अपने ऊपर एक्सपीरियंस किया, मैंने हल्का सा विंग दिया था जो रियलिटी में बहुत, बाकी आप बताना कि मेरी आंख में कौन सा लाइनर अच्छा लगता है। आप लोग मेरे बहुत सारे वीडियो देखते हैं तो इस टाइप का, वैसे मैं, मुझे जो पसंद है मेरी आँख में मैं विंग नहीं लगाती हूँ, मैं ऐसे ही लाइनर लगा के छोड़ देती हूँ, बट कभी कभी मन होता है तो मैं इस टाइप से भी लगा देती हूँ, हैवी विंग भी क्रिएट करती हूँ, बट कभी कभी। तो आप ज़रूर बताना मुझे कमेंट करके कि आपको किस टाइप का लाइनर मेरी आंखों के ऊपर अच्छा लगता है, ज़रूर बताना। देखिए बातों ही बातों में मैंने लाइनर भी लगा दिया है और आंखों का मेकअप मस्कारा के साथ ही कंप्लीट हो जाता है। मस्कारा मस्कारा ज़रूर रखना है आपको और बहुत अच्छा वाला मस्कारा रखना है। और क्योंकि जब बाहर निकल रहे हैं आप तो आपका लुक एकदम से चेंज होना चाहिए, तभी आपका काम, आपका फेस बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है और बहुत ही नेचुरल इफेक्ट देखने को मिलता है। हल्का सा मैंने उसी काजल के ऊपर लाइनर लगा दिया था नीचे वाटर लाइन पर भी, ताकि मेरा काजल जो है वो लॉन्ग लास्टिंग और भी हो जाए और इफेक्ट मेरी आँखों को थोड़ा सा स्मोकी इफेक्ट मिल जाए, क्योंकि ऊपर तो हमने आई शेडो वगैरह कुछ नहीं लगाया है, वही टिंट मैंने लगा के छोड़ दिया था।
मस्कारा लगाते ही लुक एकदम से चेंज हो जाता है। अब हल्का सा हम डालेंगे हाइलाइटर। हाइलाइटर ज़रूर लगाऊंगी मैं। हाइलाइटर के साथ भी एक मैं ग्लॉसी लिप बाम भी लगाऊंगी जो बहुत ही नेचुरल है, एकदम से लाइट कलर है। जो लोग लाइट कलर कभी यूज़ नहीं करते हैं वो लाइट कलर भी मेरे कहने से यूज़ करके देखें, बहुत ही अच्छा लगता है। जब आप बाहर गए हैं तो भूल जाइएगा कि आपके फेस पे क्या अच्छा लगता है, क्या अच्छा नहीं लगता है, बट अगर आप कुछ करना चाह रहे हैं उसको ज़रूर कीजिएगा और यकीन मानिएगा जब आप उसको बड़े कॉन्फिडेंस के साथ में करते हैं तो वो बहुत ही प्यारा सा लुक लगता है और रियलिटी में अच्छा भी लगता है। तो हर कलर को एंजॉय कीजिएगा। अगर आप सिर्फ डार्क कलर ही लगाते हैं बट कभी लाइट भी लगा के देखिएगा, देखिए कितना प्यारे कलर लगता है, लिप भी बहुत फेस चेंज हो जाता है एकदम से। और रियलिटी में विंटर में स्पेशल हैं ये इस टाइप के ग्लॉस जो आ रहे हैं, ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप भी। और ये देखिएगा बातों ही बातों में लिप ग्लॉस भी लगा लिया है, बिंदी लगाते ही लुक हो जाता है कंप्लीट। आपको कैसे लगा? और उसी किट के साथ में मैंने कुछ प्रोडक्ट निकाले, झटपट से तैयार हो गई। चलिए मैं तो चलती हूँ, घूमने के लिए जा रही हूँ, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। लुक आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बाय।